सरकार जगाओ वाणिज्य बचाओ संघर्ष समिति के बैनर के तले व्यापारियों द्वारा गत दिनों किए गए हल्ला बोल पदयात्रा और बाइक रैली आंदोलन के परिणाम स्वरूप राज्य सरकार ने आज कोविड 19 प्रतिबंधों को लेकर नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसमें nagpur में दुकानें सप्ताह में पाँच दिनों तक रात आठ बजे तक और शनिवार को दोपहर तीन बजे तक शुरू रह सकेंगी, जबकि होटल रेस्टोरेंट दोपहर चार बजे तक ही चलाए जा सकेंगे। जिला व मनपा प्रशासन की तरफ से जानकारी दी गई कि नए दिशा निर्देशों को लेकर मंगलवार तीन अगस्त को संशोधित आदेश जारी किया जाएगा। राज्य सरकार के आदेश को लेकर कहीं खुशी कहीं गम वाली स्थिति देखने को मिल रही है, जहां एक और दुकानदारों ने दुकानें रात आठ बजे तक शुरू रखने का स्वागत किया है। वहीं रेस्टोरेंट, कोचिंग क्लासेस, मंगल कार्यालय सहित कोविड प्रतिबंधों से सर्वाधिक प्रभावित व्यापार क्षेत्र के लोगों ने राज्य सरकार के इस नए फरमान के प्रति कड़ा विरोध जताया है। सरकार जगाओ वाणिज्य बचाओ संघर्ष समिति के संयोजक दीपेन अग्रवाल ने कहा कि नए आदेश से सरकार की व्यापारियों को बांटो और राज करो की नीति स्पष्ट होती है। इसमें सर्वाधिक प्रभावित सेक्टर की घोर अनदेखी हुई है। होटल, मंगल कार्यालय, कोचिंग क्लासेस आदि सेक्टर संकट में है। उनके लिए पैकेज की घोषणा तक नहीं की गई है। उल्टे उन पर पुराने प्रतिबंध लागू रखे गए हैं। हालांकि अन्य दुकानदारों के लिए रात आठ बजे तक दुकानें शुरू रखने का निर्णय स्वागत योग्य है। नाग विदर्भ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन मेहाडिया ने कहा कि सरकार द्वारा प्रतिबंधों में दी गई छूट का स्वागत है, लेकिन इसमें मोस्ट अफेक्टेड सेक्टर की अनदेखी हुई है। यह सेक्टर पहले से गहरे संकट में है, उन्हें इससे उभरने के लिए शीघ्र ही छूट का लाभ दिया जाना चाहिए। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को इस बाबत शीघ्र ही निर्णय लेना चाहिए। सरकार जगाओ वाणिज्य बचाओ संघर्ष समिति के सचिव एवं nagpur रेसिडेंशियल होटल एसोसिएशन के अध्यक्ष तेजिंदर सिंह रेणु ने नए फरमान के प्रति कड़ा ऐतराज जताया है। उन्होंने कहा कि शहर में साप्ताहिक बाजार, सब्जी बाजार, ठेले सब चल रहे हैं, लेकिन होटल रेस्टोरेंट को दोपहर चार बजे तक ही खोलने की इजाजत दी गई है। इसका कारण समझ से परे है। यदि ऐसा ही चलता रहा तो होटल रेस्टोरेंट मालिक अपने प्रतिष्ठान रात तक खोलना शुरू कर देंगे, फिर चाहे उन्हें जेल जाना पड़े, वे जेल जाकर सरकार की रोटी खाने को तैयार है। सरकार के नए आदेश को लेकर सरकार जगाओ वाणिज्य बचाओ संघर्ष समिति की आपात बैठक मंगलवार दोपहर चार बजे बुलाई गई है। इसमें कोविड प्रतिबंधों से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्रों के व्यापारियों से चर्चा के बाद आगे की रणनीति तय करने की जानकारी संयोजक दीपेन अग्रवाल ने दी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ और अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।